झांसी जिले की मऊरानीपुर सीट पर एक ऐतिहासिक जीत दर्ज करने वाली रश्मि आर्य ने राजनीति के इतिहास में एक और पन्ना जोड़ दिया है। मऊरानीपुर में पहली बार कोई इतने बड़े अंतर से जीता है। ऐसे में अब अपना दल की तरफ से उन्हें योगी सरकार के मंत्रिमंडल में स्थान मिल सकता है, ऐसा मानना है News BK चैनल का। देखिए खास रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश में एक बार फिर से प्रचंड बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी ने राज्य में अपनी सरकार बनाई है। इस जीत के लिए जहां स्वयं बाबा योगी आदित्यनाथ बड़े ही आश्वस्त थे, उन्होंने अपने कई इंटरव्यू में पहले ही बता दिया था कि उनकी सरकार पुनः एक बार पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। इसके अलावा अगर बात करें झांसी जिले की, तो यहाँ के प्रत्याशी भी अपनी जीत को लेकर काफ़ी आश्वस्त थे। फिर बात चाहे सदर विधायक रवि शर्मा की हो या बबीरा विधानसभा से राजीव की, या फिर हो मऊरानीपुर की पूर्व विधायक डॉक्टर रश्मि आर्य की। आपको बता दें कि रश्मि आर्य इससे पहले 2012 में सपा सरकार में विधायक रही। इसके बाद 2017 में वह सपा से चुनाव लड़ी थी, लेकिन यहाँ एक तरफ मोदी लहर थी तो वहीं 2017 में सपा की नकारात्मक छवि को लेकर उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। लेकिन इसके बाद 2022 चुनाव से ठीक पहले उनके और समाजवादी पार्टी के मुखिया के मध्य कुछ दूरी देखी गई। इसके बाद उन्होंने सपा छोड़कर भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया। लेकिन इसके बाद मऊरानीपुर में एक अलग प्रकार की राजनीति देखने को मिलने लगी, जिसमें भाजपा से टिकट की उम्मीद लगाए लोगों के सीने पर सांप लौटने लगे। इसके अलावा समाजवादी पार्टी में भी अपना कद बढ़ाने वाले तिलक को भी सुरक्षित सीट होने की वजह से मऊरानीपुर की सीट ज़्यादा भा रही थी। वहीं बुंदेलखंड की राजनीति में दल बदलने का इतिहास रखने वाले नेता रतन लाल अहिरवार के पुत्र रोहित भी इसी सीट से हाथ आजमाने के लिए तैयार थे। ऐसे में सभी को पता था कि अगर उनका किसी से मुकाबला होगा तो सिर्फ रश्मि आर्य से। ऐसे में सोशल मीडिया के कुछ तथाकथित पत्रकारों को नेताओं ने कुछ ऐसे मैनेज किया कि रश्मि के विरुद्ध लगातार खबरें प्रसारित की जाने लगी। हालांकि बसपा प्रत्याशी रोहित अहिरवार को पहले से ही जीत की दौड़ से बाहर माना जा रहा था और रही सही कसर रोहित के एक वायरल ऑडियो ने कर दी थी, जिसमें उन्होंने एक व्यक्ति को जमकर गालियां दी थी। क्योंकि मऊरानीपुर में अहिरवार समाज का वोट एक निर्णायक वोट माना जाता है। सपा प्रत्याशी तिलक अहिरवार को लग रहा था कि अब अहिरवार वोट उनके पास है। इसके अलावा उन्हें यादव समाज और अल्पसंख्यक वोट से भी पूरी पूरी उम्मीदें थी। यही वोट उन्हें जिता भी सकते थे। ऐसे में तिलक को क्षेत्र के तथाकथित पत्रकारों का भरपूर सहयोग भी मिलना पहले से मैनेज हो चुका था। अब भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता लेते ही सभी प्रत्याशियों की नींद उड़ गई। तिलक को भी लग रहा था कि अगर रश्मि भाजपा से चुनाव लड़ेंगी तो उनके जीत के सपने चकनाचूर हो सकते हैं। ऐसे में रश्मि आर्य के पति पप्पू सेठ पर कुछ पुराने मामलों को उखाड़ते हुए मऊरानीपुर विधानसभा क्षेत्र में एक कैंपेनिंग शुरू की गई, लेकिन शायद कहते हैं कि सांच को आंच नहीं।
सिर्फ राजनीति नहीं बल्कि समाज सेवा में हमेशा अग्रसर रहने वाली डॉक्टर रश्मि आर्य और उनका पूरा परिवार क्षेत्र की जनता के दिलो दिमाग पर छाया था। लेकिन यह बात शायद भाजपा में ऊपर बैठे नेता नहीं समझ पा रहे थे। इसके बाद रश्मि के विरुद्ध चलाई गई भ्रामक खबरें उच्च स्तर के नेताओं तक सोशल मीडिया के माध्यम से पहुंचाई जाने लगी। यही कारण था कि भाजपा के लोगों ने मऊरानीपुर की सीट फाइनल करने में समय लगाया और अंत में मऊरानीपुर की सीट अपना दल के खाते में चली गई। लेकिन अपना दल की अनुप्रिया पटेल को यह बात भली भांति पता थी कि अगर उन्हें मऊरानीपुर की सीट निकालनी है तो रश्मि के सिवा दूसरा उनके पास कोई विकल्प नहीं है। इसके बाद तमाम नकारात्मक प्रचार से भी रश्मि आर्य को कोई फर्क नहीं पड़ा। मैं कम समय में प्रचार में एक बार जुटी तो फिर लगातार उन्होंने गांव-गांव जाना शुरू कर दिया। वह लगातार जगह-जगह पहुंचकर लोगों से वोट मांग रही थी। यहाँ तक कि चुनाव के समय तक कुछ लोग व्यक्तिगत खुन्नस निकालने के लिए उनके विरोध में खबरें चलाते रहे, लेकिन जनता आज सही और गलत का फैसला करना जानती है। उन्हें समझ आता है कि आज उनके लिए कौन नेता सही है और कौन गलत, और कहाँ वह पूरी तरह सुरक्षित है। आखिर मतदान के दिन मऊरानीपुर की क्षेत्र की जनता ने उन्हें ताबड़तोड़ वोट दिए और जब 10 मार्च को ईवीएम की गिनती शुरू हुई तो मतदान समाप्त होते होते उन्होंने जीत का एक रिकॉर्ड बना डाला। उनकी इस ऐतिहासिक जीत के साथ न सिर्फ तथाकथित पत्रकारों की भी बोलती बंद हो गई, बल्कि वह लोग भी चुप्पी साध कर बैठ गए जो उनके दुष्प्रचार में जुटे थे। और अब अगर लखनऊ से News BK के सूत्रों से मिली जानकारी की बात करें तो हो सकता है कि अपना दल से रश्मि आर्य को योगी के मंत्रिमंडल में पद मिल जाए, और अगर ऐसा हुआ तो झांसी जिले के लिए यह एक गौरव की बात होगी। फिलहाल रश्मि से जब हमारे संवाददाता Ravi Parihar ने बात की तो उन्होंने बताया कि जनता ने उन्हें सेवा का मौका दिया है और वह निरंतर लोगों की सेवा के लिए तत्पर रहेंगे। साथ ही उन्होंने कहा कि क्षेत्र के लोगों की मूलभूत समस्याओं को दूर किया जाएगा और सबसे पहले स्वास्थ्य व्यवस्थाओं पर वह काम करेंगे।
देखिए, विकास के सारे काम हमारी अपना दल एस भारतीय जनता पार्टी कर रही है। नीतियां जो हैं वो सीधे सीधे गरीब वर्ग के लोग को मिल रहा है, डायरेक्ट मिल रहा है, चाहे वो आवास योजना हो, चाहे वो आ, आ, चाहे वो
मतलब आपको मऊरानीपुर में क्या लगता है कि कौन सा काम आपके जीतने सबसे पहले होना चाहिए?
देखिए, जो पहली जो आप काम की बात कर रहे हैं, निश्चित चिकित्सा के लिए ध्यान दिया जाएगा। चिकित्सा के लिए हम ट्रामा सेंटर बनवाने का काम करेंगे, जो मैं लगातार कहती आ रही हूँ आप लोगों से।
मऊरानीपुर से Ravi Parihar की रिपोर्ट।